Hello everyone, I am Aarti Sahni and welcome to my channel. So आज हम लोग एक पुरानी रेसिपी बनाने वाले हैं। जी हाँ, पुरानी रेसिपी, बट उसको हम नए तरह से प्रेजेंट करेंगे because presentation matters a lot. आपको पता होना चाहिए कि आ, कैसे हम you know एक पुरानी रेसिपी को हम कितने अच्छे तरह से प्रेजेंट कर सकते हैं, क्या नए तरीके से आप उसको प्रेजेंट कर सकते हो। तो ये है रेसिपी तो बहुत सिंपल, बट इसकी प्रेजेंटेशन हमने कुछ अलग तरह से बनाई ताकि आप कुछ नया प्रेजेंटेशन में सीखें। तो आज हम Cornflakes की Chocolate बनाने वाले हैं। उसके लिए यहाँ पे मैं लूँगी silicon mould. आप यहाँ पे कोई भी मोल्ड अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो मैंने इस शेप का मोल्ड यहाँ पे ले रही हूँ। उसके अलावा मैं White chocolate लूँगी एंड यहाँ पे मैंने ब्लू कलर लिया है। This is chocolate colour. So blue RB Mangaram brand का मैंने लिया है। आप कोई दूसरी ब्रांड का भी ऑप्ट कर सकते हैं कलर। और उसके अलावा मैंने कुछ Cornflakes लिए हैं, उससे मैंने क्रश कर लिया है। एंड लास्टली यहाँ पे हमें एक ब्रश की ज़रूरत पड़ेगी, that's it. तो सबसे पहले आपको थोड़ी सी White chocolate लेनी है एंड उसके अंदर मुझे ये ब्लू कलर मैं ऐड कर रही हूँ। कलर अगेन आपकी चॉइस है, आप कोई भी कलर यहाँ पे ऑप्ट कर सकते हैं। एंड हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे जब तक जो कलर है पूरी तरह से डिज़ोल्व ना हो जाए Chocolate में। जितना आपको डार्क कलर चाहिए, आप जो कलर का रेशियो है वो आप बढ़ा सकते हैं। तो हमारा ब्लू कलर हो गया रेडी। अब मैं यहाँ पे लूँगी silicon mould और एक ब्रश की हेल्प से मैं इस मोल्ड में कोटिंग करूँगी। सो, इस तरह से आपको अच्छी तरह से पूरे मोल्ड को चारों तरफ से कोट करना है। अगर आपको ज़रूरत लगती तो आप इसे दो बार भी, तीन बार भी कोट कर सकते हैं, बट हमें थोड़ी सी जो लेयर है जो आपकी कोटिंग की वो थोड़ी सी थिक चाहिए, जैसे हम बॉन बॉन बनाते हैं उसी तरह से हमको चाहिए। उसके बाद यहाँ पे हमको लेनी है थोड़ी सी White chocolate and उसके अंदर मैं इसमें डालूँगी थोड़े से क्रश किए हुए Cornflakes एंड हम उसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। सो, आपकी कोटिंग थोड़ी सी ड्राई हो जाती है। उसके बाद आपको इसकी फिलिंग करनी है मोल्ड में इस तरह से।
एंड फिलिंग करने के बाद आपको अगेन इसको White chocolate से लॉक कर देना है इस तरह से। और इसको हल्का सा आपको टैप करके फ्रिज में रख देना है ऑलमोस्ट पंद्रह से बीस मिनट के लिए। सो, हमारी Chocolate पूरी तरह से सेट हो गई है। अब आपको उसको धीरे से रिलीज़ करना है mould से इस तरह से। एंड आपकी जो Chocolate है वो बिल्कुल बनके रेडी है। सो, है ना बहुत सिंपल सी रेसिपी एंड इसकी जो प्रेजेंटेशन है वो हमने थोड़ी अलग करी। तो आप किसी को अगर सेल करते हैं या किसी को गिफ्ट करते हैं तो उन्हें भी थोड़ा सा लगेगा कुछ नया आपने उनको प्रेजेंट करा है। तो इस तरह से आप अपनी सिंपल रेसिपीज़ को भी एक अट्रैक्टिव सा लुक दे सकते हैं। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो please do not forget to subscribe to my channel and thanks for watching Arty CHOCOS.